नमस्कार, मैं Dr Ramesh Kumari. आज हम UGC NET और जेआरएफ के एग्ज़ाम की हिंदी पाठ्यक्रम की सातवीं यूनिट में शामिल बंग महिला यानी राजेंद्र बाला घोष की कहानियों पर चर्चा करेंगे। उनकी दो कहानियाँ, चंद्रदेव से मेरी बातें और दुलाई वाली, UGC NET के सिलेबस में सम्मिलित हैं। बंग महिला का महत्वपूर्ण स्थान है। वे हिंदी कहानी साहित्य के उन आरंभिक गिने चुने कहानीकारों में से एक हैं जिन्होंने हिंदी कहानी को किस्सागोई से निकालकर एक नई परिभाषा दी। उनकी कहानियाँ हिंदी कथा यात्रा में सेतु का काम करती हैं। उन्होंने सामाजिक सरोकारों की कहानियाँ लिखी। उनकी कहानियाँ धर्म, जाति, वर्ण, संस्कृति के आडंबर और रूढ़िवादिता का विरोध करती हुई उन्हें एक नए रूप में परिभाषित करती हैं, राष्ट्रीय नवचेतना की उद्घोषणा करती हैं। कहा जाता है कि उनकी कहानियों में कथ्य और शिल्प का जो संयोग दिखाई देता है उस पर बांग्ला कहानी का प्रभाव है। ऐसा संभव हो सकता है क्योंकि उन्होंने बांग्ला भाषा की अनेक रचनाओं का अनुवाद भी किया है। उनका प्रभाव उनकी कहानियों पर पड़ना स्वाभाविक है। उनका जन्म अठारह सौ बयासी ईस्वी में हुआ और उनकी मृत्यु 1941 ईस्वी में। बंग महिला यानी राजेंद्र बाला घोष की तीन कहानियां प्रसिद्ध हैं: चंद्रदेव से मेरी बातें, कुंभ में छोटी बहू और दुलाई वाली। ये तीनों ही कहानियां तत्कालीन समय की प्रसिद्ध पत्रिका सरस्वती में प्रकाशित हुई। इसके अतिरिक्त कुसुम संग्रह और हृदय परीक्षा में उनकी कहानियाँ, लेख, अनुदित कहानियाँ आदि संग्रहित हैं। अब हम चंद्रदेव से मेरी बातें कहानी पर बात करते हैं। चंद्रदेव से मेरी बातें कहानी 1904 ईस्वी में सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हुई। ये शायद हिंदी कहानी साहित्य की पहली राजनीतिक कहानी है। कथ्य और शिल्प सौंदर्य की दृष्टि से यह भी चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी उसने कहा था की तरह अपने समय की कहानियों के बीच अलग दिखाई देती है। बंग महिला ने इसमें एक जगह लिखा है, मैं विश्वास करती हूँ कि जब लॉर्ड कर्जन हमारे भारत के स्थायी भाग्य विधाता बनकर आवेंगे तब आपको किसी कमीशन का मेंबर नहीं तो किसी मिशन में भर्ती करके अवश्य ही भेज देवेंगे, क्योंकि उनको कमीशन और मिशन दोनों ही अत्यंत प्रिय हैं। दरअसल यह कहानी बीसवीं सदी के प्रारंभिक वर्षों की कुछ कहानियों में से एक है जो अपने समय का प्रमाणिक दस्तावेज प्रस्तुत करती हैं। यह कहानी पत्रात्मक शैली में लिखी गई है। अब हम उनकी दूसरी कहानी दुलाई वाली की बात करते हैं। यह 1907 ईस्वी में सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हुई।
हास्य प्रधान कहानी है। दुलाई वाली हास्य प्रधान कहानी है। इसके साथ ही इसमें आंचलिकता को भी दर्शाया गया है। इस कहानी के मुख्य पात्र हैं नवल किशोर और वंशीधर। इसमें काशी, मुगलसराय, मिर्जापुर, इलाहाबाद आदि क्षेत्रों का चित्रण किया गया है। हिंदी कथा साहित्य के इतिहास में यह कहानी विशेष स्थान रखती है। UGC NET और जेआरएफ का एग्जाम देने वाले परीक्षार्थी इन दोनों कहानियों का मूल पाठ का अध्ययन करें ताकि इनके वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को हल कर पाएं। UGC NET और जेआरएफ के पाठ्यक्रम से संबंधित वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल से जुड़े रहिए। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।